नमस्कार दोस्तों, आप सभी का एक बार फिर से बहुत बहुत स्वागत है आपके अपने YouTube channel thedoublehelix में। दोस्तों आज हम बात करने जा रहे हैं एक बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक का, जिसका नाम है action potential. इससे पहले के lecture में हमने जाना था कि resting membrane potential क्या होता है, और आज हम जानेंगे कि action potential क्या होता है। तो चलिए शुरू करते हैं। दोस्तों action potential का मतलब होता है change in electrochemical gradient of plasma membrane which is in action. Okay, ऐसा चेंज जो क्या हो, प्लाज्मा membrane के, के इलेक्ट्रोकेमिकल जो ग्रेडियंट है उसके अंदर चेंज हो और वो क्या है, एक्शन के अंदर आ जाए। ओके, उसे हम बोलते हैं action potential. और जहाँ पर चेंज ना हो, बिल्कुल इक्विलिब्रियम में रहे, उसे बोलते हैं resting membrane potential. ओके, और जहाँ पर चेंज आ जाए किसी भी प्लाज्मा membrane के एक्सटीरियर और इंटीरियर के अंदर, वहाँ पर क्या हो जाए, प्लाज्मा membrane का जो इलेक्ट्रोकेमिकल ग्रेडियंट है वो चेंज हो जाए। ठीक है, तो देखते हैं किस तरीके से काम करता है और ये कौन-कौन सी टाइप्स की सेल्स में पाया जाता है। ओके, तो action potential जो है वो पाया जाता है किसमें, एक्साइटेबल सेल्स में। किसमें पाया जाता है, एक्साइटेबल सेल, एक्साइटेबल सेल्स के अंदर। ओके, अब एक्साइटेबल सेल्स कौन सी कौन सी होती हैं? They are two types of excitable cells, that is neuron and muscle. Okay, तो मसल और neuron ही क्या होती है, एक्साइटेबल सेल्स होती हैं। और बाकी जो सेल्स होती हैं हमारी बॉडी की, they are non excitable. Okay, तो उनके अंदर कभी भी action potential जनरेट नहीं हो सकता क्योंकि दे आर नॉन एक्साइटेबल। और एक्साइटेबल सेल्स कौन सी है हमारे पास, only neuron and muscle. Action potential सिर्फ और सिर्फ neuron और मसल में ही जनरेट होता है। तो जो बाकी जो सेल्स हैं उनकी membrane में कौन सा पोटेंशियल जनरेट होता है, उनकी membrane में पोटेंशियल जनरेट होता है, उसे बोलते हैं लोकल पोटेंशियल। क्या बोलते हैं उसको, लोकल पोटेंशियल और graded potential, graded potential. Okay दोस्तों, इसको हम डिस्कस करेंगे कि लोकल पोटेंशियल क्या होता है और graded potential क्या होता है। तो सबसे पहले हम जान लेते हैं कि action potential को जनरेट करने के लिए हमें क्या-क्या चीज़ों की ज़रूरत पड़ती है और कौन-कौन से ऐसे फैक्टर्स हैं जिनकी वजह से action potential जनरेट होता है। तो इसमें सबसे पहला जो फैक्टर है, दे आर आयंस। क्या है, आयंस। अब आयंस यहाँ पर कौन-कौन से हैं हमारे पास, अगर हम बेसिकली बात करें कि कौन-कौन से मेजर आयंस हैं, they are sodium, पोटेशियम, ओके। तो ये दो मेजर आयन हैं जिनकी वजह से क्या होता है, action potential जनरेट होता है। बाकी और भी आयन हैं हमारे पास जिसमें जैसे कि कैल्शियम और क्लोराइड और बाइकार्बोनेट, ओके, ये भी हमारे पास और एक्स्ट्रा आयन हैं जिनकी वजह- जो भी थोड़ा बहुत कंट्रीब्यूट करते हैं action potential को जनरेट करने में। पर बेसिकली अगर बात करें तो action potential सिर्फ और सिर्फ sodium और पोटेशियम के एक वजह से क्या होता है, जनरेट होता है। दूसरा जो हमारा फैक्टर है वो क्या है, दे आर, दूसरा जो फैक्टर है दे आर चैनल्स। चैनल्स। अब ये चैनल्स क्या होते हैं, channels are the passively, okay. अब ये चैनल्स क्या होते हैं, चैनल वो होते हैं जिनकी वजह से आयंस का क्या होता है, मूवमेंट होता है इन और आउट इन, ठीक है। अब ये चैनल्स क्या होते हैं, चैनल्स हमारे पासेस प्रोवाइड करते हैं उन आयंस को जिनका मूवमेंट होता है सेल के अंदर और सेल के बाहर। अब ये चैनल्स कई तरीके के हो जा होते हैं। For example they may be leaky channel, okay, leaky channel. अब लीकी चैनल का मतलब क्या है कि they are always on, okay, ये कैसे रहेंगे, हमेशा ऑन रहेंगे और लीकेज इनसे होता रहेगा किसका, आयंस का। For example potassium leaky channel, potassium leaky channel, इनके बारे में हमने पिछली वीडियो में पढ़ा रखा है कि पोटेशियम लीकी चैनल क्या करते हैं, जिनसे लगातार पोटेशियम का लीकेज होता रहता है outside to the cell, okay, क्योंकि हमारे पोटेशियम का कंसंट्रेशन कहाँ होता है, सेल के अंदर ज़्यादा होता है और down to concentration gradient potassium क्या होता रहता है, लगातार लीक होता रहता है। दूसरे जो चैनल हैं they are mechano sensitive, mechano sensitive channels, ion channels बोल सकते हैं मैंने, आयन चैनल्स। याद रखिएगा दोस्तों, यहाँ पर जो भी चैनल की बात हो रही है they are ion channel, not the protein channel, okay, they all are ion channel, not the protein channel. हाँ, तो मैकेनो सेंसिटिव आयन चैनल्स ये क्या होते हैं, ये किसी भी स्टिमुलस के लिए, ओके, सेंसिटिव होते हैं। किसके लिए, स्टिमुलस के लिए, sensitive to stimulus, okay, they are sensitive to stimulus. Now जो तीसरे चैनल है हमारे पास वो है हमारे वोल्टेज गेटेड, क्या है, voltage gated ion channels, अब वोल्टेज गेटेड आयन चैनल क्या होते हैं? ये चैनल कब ओपन होते हैं? जब वोल्टेज के अंदर चेंज आ जाता है। Okay, any difference in voltage leads to the opening of these channels. For example, voltage gated, voltage gated sodium channel and voltage gated potassium channel, जिनको अभी हम आगे डिस्कस करेंगे कि इनका क्या रोल है। और जो चौथे टाइप के जो चैनल होते हैं, they are ligand gated, ligand gated, ligand gated ion channels को हम डिस्कस करेंगे न्यूरोमस्कुलर जंक्शन के अंदर। Okay, ligand gated ion channels को हम डिस्कस करेंगे न्यूरोमस्कुलर जंक्शन के अंदर। ओके, तो बेसिकली action potential को जनरेट करने के लिए इन तीन चैनलों का क्या होता है, इंपॉर्टेंट रोल होता है। कौन कौन से चैनल हैं? Leaky channels, it may be potassium और sodium leaky channel, mechano sensitive ion channels and voltage gated ion channels. और कौन कौन से आयंस हैं? Sodium and potassium are the major ions, major ions contributing to the generation of action potential. ठीक है गाइस, नाउ अब यहाँ पर हम देख रहे हैं कि ये जो चैनल हैं, ओके, ये जो चैनल, हमने यहाँ पर इनको चैनल नहीं कहा, ये क्या है? पंप है। ये क्या है? ये पंप है। कौन सा पंप है? Sodium potassium pump. Okay, sodium potassium pump है, ये चैनल नहीं है, ये पंप है, क्योंकि ये क्या कर रहा है, एनर्जी को यूटिलाइज करके क्या कर रहा है, sodium और पोटेशियम का ट्रांसपोर्ट कर रहा है। ओके, तो ये क्या है, पंप है। पर जो चैनल होते हैं they are passively open. Okay, ये क्या करते हैं, पैसिव ट्रांसपोर्ट कराते हैं आयंस का। ओके, तो ये जो, ये जो हमारा, ये जो चैनल है ये कौन सा है, लीकी पोटेशियम चैनल। ओके, और ये है leaky sodium channel, leaky sodium channel. Okay, these are, ये जो हैं they are mechano sensitive, mechano sensitive sodium channel. क्या है ये? Mechano sensitive sodium channel. Okay, और ये जो हैं they are voltage gated, voltage gated sodium channel. Okay, and they are voltage gated Voltage gated potassium channel. Okay, तो एक एक करके देखते हैं कि किस तरीके से जो है action potential हमारा जनरेट होता है इस neuron के अंदर। ओके, neuron के अंदर तो हमें पता है कि neuron का जो resting membrane potential होता है वो कितना था, माइनस सेवेंटी मिली वोल्ट। ओके, कितना था हमारा, माइनस सेवेंटी मिली वोल्ट, जो कि मेंटेन हो रहा था किसके थ्रू, sodium पोटेशियम पंप के थ्रू, लीकी पोटेशियम चैनल के थ्रू और लीकी sodium चैनल के थ्रू। ओके, पर क्या हो जब इस neuron को क्या मिले, एक स्टिमुलस मिले, क्या मिले, स्टिमुलस मिले। अब जब स्टिमुलस मिलेगा, ओके, लेट सपोज कि यहाँ पर किसी ने, किसी व्यक्ति ने, ये मान लीजिए इस, इस व्यक्ति ने यहाँ पर टच किया किसी को, किसी चीज़ को टच किया, तो टच सेंसिटिव जो हमारे, जो मैकेनिकली सेंसिटिव हमारे sodium चैनल है, दे विल बी ओपन। और लेट सपोज कि वो टच इतना मिनिमम था, इतना मिनिमम था कि वो जो स्टिमुलस था उसकी जो स्ट्रेंथ थी वो क्या थी, बहुत कम थी। तो मैं यहाँ पर एक ग्राफ बना देता हूँ ताकि आप लोगों को समझने में आसानी होगी। ओके, तो मान लीजिए ये हमारा resting membrane potential है, कितना है, माइनस सेवेंटी, और ये है हमारा माइनस नाइन्टी, जो क्या है, पोटेशियम इक्विलिब्रियम पोटेंशियल है। ये क्या है, माइनस नाइन्टी क्या है, पोटेशियम इक्विलिब्रियम पोटेंशियल। मैं यहाँ लिख दे रहा हूँ पोटेशियम इक्विलिब्रियम पोटेंशियल, और ये क्या है, resting membrane potential. अब जब हमारा, अब मान लीजिए कि हम्म, अब क्या होगा, अगर किसी व्यक्ति ने एक स्टिमुलस दिया, ओके, क्या दिया, स्टिमुलस दिया, तो जब स्टिमुलस दिया जाएगा तो क्या होगा, हाँ, जो हमारा resting membrane potential है, ओके, उसमें से क्या होगा, जब, जब हमारा, जब कोई स्टिमुलस अप्लाई होगा तो यहाँ से जो sodium है, ओके, जैसे ही स्टिमुलस हमारा अप्लाई होगा तो मैकेनो सेंसिटिव sodium चैनल क्या होंगे, एक्टिवेट हो जाएंगे, और बाहर हमें पता है कि sodium का कंसंट्रेशन ज़्यादा रहता है। ओके, क्या रहता है, ज़्यादा रहता है। और जैसे ही जब ज़्यादा रहता है तो क्या होगा, ये मैकेनो सेंसिटिव sodium चैनल ओपन होंगे और इससे क्या होगा, sodium का इन्फ्लक्स स्टार्ट हो जाएगा। क्या होगा, sodium का इन्फ्लक्स स्टार्ट हो जाएगा। और जब sodium का इन्फ्लक्स स्टार्ट होगा तो जो resting membrane potential है वो क्या होगा, लेस नेगेटिव होने लगेगा। क्या होगा, लेस नेगेटिव होगा, ठीक है ना। अब मान लीजिए कि अगर जो हमारा sodium है, ओ सॉरी, मान लीजिए कि हमारा जो स्टिमुलस है उसकी स्ट्रेंथ इतनी नहीं है कि वो एक सफिशिएंट अमाउंट में जो मैकेनो सेंसिटिव sodium चैनल है उनको ओपन, ओपन कर सके।
ओके, मान लेते हैं कि हमारे जो स्टिमुलस है उसकी जो स्ट्रेंथ है वो इतनी नहीं है कि वो मैकेनो सेंसिटिव sodium चैनल जितने भी प्रेजेंट हैं उस एरिया में उन सबको ओपन कर सके। अब उससे क्या होगा, कुछ ही चैनल ओपन होंगे तो क्या होगा, sodium अंदर आएगा। अब थोड़ा सा भी चेंज अगर आएगा sodium के अंदर आने से, जो resting membrane potential के अंदर, क्योंकि वो माइनस नेगेटिव माइनस सेवेंटी से क्या होगा, थोड़ा लेस नेगेटिव होगा, तो मान लेते हैं कि माइनस सिक्सटी फाइव हुआ, ओके, माइनस सिक्सटी फाइव हुआ, यहाँ तक हुआ, ओके, मान लेते हैं कि यहाँ तक हुआ, ठीक है, ये माइनस सिक्सटी फाइव है, फिर देन माइनस सिक्सटी है और देन माइनस फिफ्टी फाइव है, ओके, मान लेते हैं कि ये माइनस फिफ्टी फाइव है और ये माइनस सिक्सटी है, ठीक। तो अब क्या होगा, ये जो sodium अंदर आया है वापस यहाँ तक यहाँ तक लेके गया, इसके membrane के resting membrane potential को यहाँ तक लेके गया, पर क्या होगा, इतना कम sodium अंदर आया है तो क्या होगा, इसको तुरंत ही क्या होगा, ये जो पोटेशियम leak channel है ये लगातार क्या होंगे, बाहर चले जाएंगे उसके करस्पॉन्डेंस में, ठीक है, ताकि क्या हो, जो सेल का resting membrane potential है वो इक्वल रहे, मेंटेन रहे। तो क्या हुआ, ये जो पोटेंशियल जनरेट हुआ इट विल डाई, वापस आ जाएगा ये, क्योंकि यहाँ पे sodium अंदर आया और यहाँ पर, यहाँ पर क्या होगा, sodium अंदर आएगा और यहाँ पर पोटेशियम बाहर चला जाएगा। तो क्या होगा, ये पोटेंशियल जो जनरेट हुआ इट विल डेड। बट क्या हो कि हमारे थोड़ा सा और हमने स्टिमुलस की स्ट्रेंथ थोड़ी सी और बढ़ाई थी, मान लेते हैं, तो क्या होगा, जो resting membrane potential है वो पहुंचेगा कहाँ तक, माइनस सिक्सटी तक, फॉर एग्जाम्पल सपोज कर लेते हैं। तो क्या होगा, थोड़ा और ज़्यादा sodium अंदर आएगा, ओके, थोड़ा सा और ज़्यादा sodium अंदर आएगा। अब जब थोड़ा और sodium अंदर आएगा तो क्या होगा, जो resting membrane potential है वो थोड़ा लेस नेगेटिव हो जाएगा। पर क्या होगा, उसके रिस्पॉन्स में दूसरा वाला भी जो हमारा पोटेशियम है वो क्या होगा, बाहर चला जाएगा। तो अब ये बाहर आया, पहले तो एक गया, फिर दूसरा भी आ जाएगा बाहर, तो क्या होगा, जो resting membrane potential है वापस से रीस्टेब्लिश हो जाएगा यहाँ पर, ठीक है, क्या हो जाएगा, रीस्टेब्लिश हो जाएगा, ओके। बट क्या हो, अगर हमारे स्टिमुलस की स्ट्रेंथ इतनी थी कि उसने उस एरिया में जितने भी sodium चैनल थे मैकेनो सेंसिटिव उनको ओपन कर दिया, ओके, मान लेते हैं कि यहाँ इस एरिया में तीन sodium चैनल थे और ये तीनों क्या हो गए, ओपन हो गए, और इनसे क्या होगा, sodium लगातार अंदर आ गया। क्या होगा, ये sodium क्या होगा, अंदर आ जाएगा। अब जब sodium अंदर आएगा तो अब क्या होगा, ये जो स्टिमुलस, तीसरा स्टिमुलस आया, ये, ये पहुंच गया यहाँ तक, कहाँ तक पहुंच गया, यानी कि माइनस फिफ्टी फाइव तक पहुंच गया। और माइनस फिफ्टी फाइव क्या है हमारा, threshold potential है। क्या है, threshold potential है। इस threshold potential पर अगर एक बार हमारा resting membrane potential पहुंच जाता है तो क्या होता है, अब यहाँ पर ये जो हमारे वोल्टेज गेटेड sodium चैनल्स हैं ये एक्सट्रीमली ओपन हो जाएंगे, ठीक है। वोल्टेज गेटेड sodium चैनल है, दे विल बी ओपन। पर मैंने यहाँ पर जो स्ट्रक्चर बनाया है वोल्टेज गेटेड sodium चैनल का, ये थोड़ा सा डिफरेंट है। क्यों? क्योंकि इन वोल्टेज गेटेड sodium चैनल के पास क्या होते हैं, दो टाइप के गेट पाए जाते हैं। One is called activation gate and one is called inactivation gate. जब हमारी सेल resting membrane potential की कंडीशन में होती है, ओके, resting membrane potential जब हमारे सेल का अचीव हो जाता है, यानी रेस्टिंग कंडीशन में होती है, उस समय हमारा जो एक्टिवेशन गेट है, ये ऊपर वाला, ये जो ऊपर वाला गेट है इसे, इसे बोलते हैं एक्टिवेशन गेट। ओके, क्या बोलते हैं, एक्टिवेशन गेट। और जो नीचे वाला गेट है इसे बोलते हैं इनएक्टिवेशन गेट। ओके, तो ये इस कंडीशन में होता है, यानी कि एक्टिवेशन गेट तो क्या रहेगा, बंद रहेगा और इनएक्टिवेशन गेट ओपन रहेगा। पर जैसे ही हमारा sodium एंटर करता है मैकेनो सेंसिटिव sodium चैनल की वजह से, और एक बार अगर क्या होगा, सेल का resting membrane potential threshold potential पे पहुंच जाएगा, इस स्लाइट चेंज को ये वोल्टेज गेटेड sodium चैनल क्या करते हैं, सेंस कर लेते हैं, और इनका एक्टिवेशन गेट क्या होता है, ओपन हो जाता है। ओके, इस तरीके से क्या होगा, इनका जो एक्टिवेशन गेट है ये क्या हो जाएगा, ओपन हो जाएगा, और इनएक्टिवेशन गेट तो ऑलरेडी ओपन था। ओके, तो इसकी वजह से क्या होगा, इसकी वजह से क्या होगा कि इतना ह्यूज अमाउंट ऑफ sodium, क्या ह्यूज अमाउंट ऑफ sodium, यानी कि millions of millions ions of sodium will enter, मतलब इतने, इतना sodium आएगा कि क्या होगा, ये जो sodium अंदर आएगा, ह्यूज अमाउंट ऑफ sodium, जितना भी sodium अंदर आएगा यहाँ पर, ओके, ये सारा sodium क्या करेगा, इस membrane को जो सेल का sodium इक्विलिब्रियम पोटेंशियल है, देखिए हमने पिछले lecture में बात की थी कि पोटेशियम का इक्विलिब्रियम पोटेंशियल कितना होता है, माइनस नाइन्टी मिली वोल्ट, कितना होता है, माइनस नाइन्टी मिली वोल्ट। और sodium का जो इक्विलिब्रियम पोटेंशियल होता है it is plus sixty five milli volt, कितना होता है, plus sixty five milli volt. Okay, तो अब क्या होगा, जब जैसे ही ये एक्टिवेशन गेट ओपन होगा, क्योंकि चेंज आया किसके अंदर, membrane potential के अंदर, किसकी वजह से आया, मैकेनो सेंसिटिव sodium चैनल की वजह से। अब इस चेंज की वजह से वोल्टेज में डिफरेंस आएगा, चेंज आया, इस वोल्टेज के डिफरेंस को हमारे जो वोल्टेज गेटेड sodium चैनल है वो सेंस कर लेते हैं और उनका एक्टिवेशन गेट ओपन हो जाता है। एक बार अगर इनका क्या हो गया, एक्टिवेशन गेट ओपन हो गया, ओके, तो क्या होगा, जो membrane potential है, जो membrane potential है वो सीधा ऊपर जाएगा। कहाँ भागेगा, ऊपर जाएगा। और यहाँ मान लेते हैं कि जीरो है, ठीक है, यहाँ मान लेते हैं कि हमारा कितना है, जीरो है, और ये कितना है, ये मान लेते हैं ऊपर हमारा प्लस सिक्सटी फाइव है। ओके, तो ज़ीरो को क्रॉस करेगा। ओके, क्या करेगा, ज़ीरो को क्रॉस करेगा और प्लस टेन से क्या, प्लस टेन से प्लस थर्टी के बीच में क्या आप पहुंच जाएगा। ओके, प्लस टेन से प्लस थर्टी तक पहुंच जाएगा। ओके, और वहाँ पर जैसे ही ये यहाँ पर पहुंचेगा, क्योंकि sodium का इक्विलिब्रियम पोटेंशियल अचीव नहीं हो पाता। क्यों नहीं हो पाता है, उसका रीज़न ये है, जैसे ही हमारा ये एक्टिवेशन गेट ओपन होता है, ये क्या है, एक्टिवेशन गेट, एक्टिवेशन गेट, ये जैसा ही ओपन होता है इसका इनएक्टिवेशन गेट धीरे धीरे करके क्या होने लगता है, बंद होने लगता है। क्या होने लगता है, बंद होने लगता है। एक्टिवेशन गेट खुलता बहुत स्पीड से है, पर इनएक्टिवेशन गेट धीरे धीरे क्या होने लगता है, बंद होने लगता है। और जब एक बार हमारा ये एक्टिवेशन गेट ओपन रहा और धीरे धीरे करके क्या हुआ, इनएक्टिवेशन गेट क्या हो जाएगा, बंद हो जाएगा। और बंद हो जाएगा तो क्या होगा, जो sodium की एंट्री है, ओके, sodium की एंट्री जो है वो नहीं हो पाएगी, sodium अब एंटर नहीं कर सकता, ठीक है, sodium वापस टकरा करके अंदर से बाहर आ जाएगा। और एक बार जब ये इनएक्टिवेशन गेट बंद हो गया तो अब क्या होगा, सेल का जो resting membrane potential है वो कहाँ तक पहुँच गया हमारा, प्लस टेन तक, या प्लस टेन से प्लस थर्टी के बीच में रहेगा। ओके, जैसे ही यहाँ पर पहुँचता है अब क्या होगा, जैसे ही इस membrane के अंदर डिफरेंस आया किसका, क्या, वोल्टेज का, तो अब यहाँ पर कहाँ पहुँच गया, प्लस टेन पर। अब जैसे ही प्लस टेन पर पहुँचेगा या प्लस टेन से प्लस थर्टी के बीच में पहुँचेगा, हमारे वोल्टेज गेटेड पोटेशियम चैनल क्या हो जाएंगे, ओपन हो जाएंगे। Okay, voltage gated potassium channel क्या हो जाएंगे, ओपन हो जाएंगे। और जैसे ही voltage gated potassium channel open होते हैं तो huge rush of potassium, potassium क्या होगा, बाहर भागेगा। कहाँ भागेगा, पोटेशियम कहाँ भागेगा, बाहर। Okay, huge amount of potassium will rush out, क्योंकि हमें पता है कि पोटेशियम का क्या होता है, कंसंट्रेशन सेल के अंदर ज़्यादा होता है, तो पोटेशियम कहाँ भागेगा, बाहर भागेगा। और ये पोटेशियम इतना बाहर जाता है कि सेल के रेस्ट जो membrane potential में चेंज आया, ओके, उसको इतना नीचे ले जाएगा। और कहाँ तक लेके जाएगा, अप्रोक्सीमेटली सेल के resting membrane potential से भी के भी नीचे ले जाएगा। और कहाँ तक लेके जाएगा, जहाँ पर कि पोटेशियम का इक्विलिब्रियम पोटेंशियल है, ठीक है, वहाँ तक लेके जाएगा। वापस से फिर क्या होगा, जब ये बंद हो जाएंगे ये चैनल्स तो फिर वापस से सेल का resting membrane potential अचीव हो जाता है। ओके, इस तरीके से क्लियर। तो अभी तक तो मैंने आपको इतना बताया है कि किस तरीके से आयंस का इनफ्लक्स एंड आउटफ्लक्स होता है through these types of channels. Okay, अभी तक मैंने ये नहीं बताया कि किस तरीके से action potential जनरेट होता है। अभी तक जो भी चेंज डेवलप हुआ है आयंस के अंदर वो सिर्फ एक पर्टिकुलर एरिया के अंदर ही हुआ है। ओके, तो एक बार एक थोड़ा सा रिकैप कर लेते हैं और थोड़ा सा डिटेल में जानते हैं कि किस तरीके से action potential जनरेट होगा। ओके, तो हम बात कर रहे थे कि जैसे ही कोई स्टिमुलस मिलेगा ये sodium क्या होगा, अंदर आएगा, और ये sodium अंदर आएगा तो क्या होगा, ये यहाँ से मूव करेगा मतलब उस एरिया में, और क्या होगा, वोल्टेज सेंसिटिव sodium चैनल को क्या कर देगा, एक्टिवेट कर देगा। अब जैसे ही voltage sensitive sodium channel activate होंगे, ह्यूज अमाउंट ऑफ sodium अंदर आएगा, और फिर इसका धीरे धीरे क्या होगा, इनएक्टिवेशन गेट क्या हो जाएगा, बंद हो जाएगा। जैसे ही इनएक्टिवेशन गेट बंद होगा और सेल का resting membrane potential कहाँ पहुंचेगा, प्लस टेन से थर्टी के बीच में। ओके, तो क्या होगा, जो वोल्टेज सेंसिटिव पोटेशियम चैनल है वो क्या हो जाएंगे, एक्टिवेट हो जाएंगे। ओके, और उनके थ्रू क्या हो गया, huge amount of potassium will rush out. Okay, और उसकी वजह से वापस से क्या होगा, जो सेल का resting membrane potential है वो रीएस्टेब्लिश हो जाएगा। क्या हो जाएगा, रीएस्टेब्लिश हो जाएगा। तो इस कंडीशन से यहाँ से लेकर के यहाँ तक जो डिफरेंस आया है वोल्टेज के अंदर, ओके, यानी कि माइनस सेवेंटी से माइनस फिफ्टी फाइव तक क्या होगा, जो डिफरेंस आया है उसे बोलते हैं हम लोकल पोटेंशियल। ये जो हमारा पोटेंशियल जनरेट हुआ ना, ये ये वाला और ये वाला, इसे बोलेंगे लोकल पोटेंशियल, लोकल पोटेंशियल या graded potential. Okay, graded potential, clear. Now अब जैसे ही हमारे sodium अंदर आता है तो सेल के अंदर क्या होगा, जो सेल के अंदर का resting membrane potential है वो पहुंच जाता है प्लस टेन से प्लस थर्टी के बीच में। तो इस कंडीशन में सेल को क्या होती है, डीपोलराइज्ड हो जाती है। सेल क्या होती है, डीपोलराइज्ड, या प्रोसेस को बोलते हैं depolarization. और वापस जब होता है तो जब sodium पोटेशियम बाहर जाता है तो रिपोलराइजेशन। ओके, क्या बोलते हैं इसको, रिपोलराइजेशन। ओके, अब इतना सब होने के बाद में action potential कैसे जनरेट होगा, क्या action potential किस तरीके से जनरेट होगा उसको समझते हैं। तो अगर एक बार threshold पोटेंशियल पे पहुंच गया, ओके, अगर हमारे स्टिमुलस की स्ट्रेंथ इतनी थी कि उसने threshold पोटेंशियल जनरेट कर दिया, तब तो क्या होगा, action potential जनरेट होगा। अगर हमारा स्टिमुलस threshold पोटेंशियल तक नहीं पहुंचता है, उसके पास स्टिमुलस की स्ट्रेंथ इतनी नहीं थी तो threshold पोटेंशियल तक नहीं पहुंचा, तो हमारा कभी भी action potential जनरेट नहीं होगा। यानी कि अगर स्टिमुलस की स्ट्रेंथ ऑप्टिमम है तब तो threshold पोटेंशियल जनरेट होगा, और अगर नहीं है तो नहीं होगा। इस प्रिंसिपल को बोलते हैं ऑल और नन लॉ। ओके, इस प्रिंसिपल को क्या बोलते हैं, ऑल और नन लॉ। यानी कि अगर मान लीजिए कोई एक सेल है, मान लीजिए कोई एक neuron है, ये मान लेते हैं एक neuron है और ये दूसरी neuron है। ओके, अब इस neuron में मान लेते हैं ऑप्टिमम अमाउंट ऑफ, क्या ऑप्टिमम, ऑप्टिमम जितना जरूरी है उतना हमने स्टिमुलस दिया, optimum amount of stimulus apply किया इस neuron पर, और इस पर ऑप्टिमम से ज़्यादा किया, ऑप्टिमम से ज़्यादा किया, और इस पर ऑप्टिमम से ज़्यादा, ओके, और इस वाली सेल पर ऑप्टिमम से कम रहा, से कम रहा, यानी ये तीन सेल हैं ए, बी और सी। एक सेल पर हमने स्टिमुलस दिया ऑप्टिमम, एक सेल पर दिया ऑप्टिमम से ज़्यादा और एक सेल पर दिया ऑप्टिमम से कम। तो इस सेल में नो action potential, क्यों? क्योंकि क्या होगा, ये ऑल और नन को फॉलो करेगा, नो action potential. अब दूसरी बात आती है ऑप्टिमम और ऑप्टिमम से ज़्यादा, यानी कि थोड़ा ज़्यादा स्ट्रेंथ का हमने स्टिमुलस अप्लाई किया तो क्या होगा, इसमें ज़्यादा स्ट्रेंथ का action potential जनरेट होगा? नहीं, उतना ही action potential जनरेट होगा जितना कि ऑप्टिमम में होगा। ये इसीलिए इसको बोलते हैं कि ऑल और नन लॉ। अगर आपका स्टिमुलस की स्ट्रेंथ ऑप्टिमम है या कितनी भी ज़्यादा हो, उतना ही resting membrane potential, सॉरी, उतना ही action potential जनरेट होगा जितना कि सभी सेल के अंदर होगा, उससे ज़्यादा नहीं हो सकता। ओके, तो चाहे स्टिमुलस की स्ट्रेंथ कितनी भी ज़्यादा हो, action potential उतना ही जनरेट होगा जितना कि ऑप्टिमम में चाहिए होगा। ओके, अब बात करते हैं कि ये action potential आगे कैसे बढ़ता है। तो बहुत सिंपल सी चीज़ है इसके लिए कि हमारे पास ये हमारे पास मान लेते हैं कि एक ही एरिया था, और इस एरिया में मान लेते हैं कि ये जो एरिया है इसमें भी क्या है, ये पैच दूसरा है और ये पैच तीसरा है, ठीक है, ये दूसरा पैच है और ये तीसरा पैच, और ये हमारा पहला पैच था। अब यहाँ से जो sodium है ये क्या होगा, ये मूव करेगा, ठीक है, यहाँ से sodium वापस मूव करेगा जब sodium अंदर आएगा तो, और यहाँ पर जो हमारे वोल्टेज सेंसिटिव क्या है sodium चैनल है उनको एक्टिवेट कर देगा। ओके, यहाँ पर जो हमारे वोल्टेज सेंसिटिव sodium चैनल है उनको एक्टिवेट कर देगा। ओके, उससे क्या होगा, अगेन sodium का क्या हो जाएगा, इन्फ्लक्स हो जाएगा। देन हमारे वो फिर क्या होंगे, वोल्टेज सेंसिटिव पोटेशियम चैनल भी क्या हो जाएंगे, एक्टिवेट हो जाएंगे। Okay, voltage sensitive potassium channel भी एक्टिवेट हो जाएंगे। फिर जो यहाँ से sodium अंदर आएगा, ओके, फिर जो यहाँ से sodium अंदर आएगा, ये अंदर आ गया, ये sodium यहाँ पहुंचा, इसने इसको एक्टिवेट किया। अब ये जो sodium अंदर आएगा ये नेक्स्ट पैच को जाकर के एक्टिवेट कर देगा। ओके, जो नेक्स्ट पैच में हमारे sodium चैनल होंगे उनको एक्टिवेट कर देगा। और इस तरीके से क्या होगा, जो action potential है पूरी membrane में डिफ्यूज हो जाएगा और फैल जाएगा। ओके, आई होप दोस्तों आपको आज का वीडियो बहुत पसंद आया होगा। अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज़ इसको लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलिएगा। मैं मिलता हूँ आपसे अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।